A2Z News live, खबर से बेहतर।
मुजफ्फरपुर जिले के मड़वन प्रखंड अंतर्गत गवसरा वार्ड संख्या दो में भीषण अग्निकांड की घटना हुई। इस घटनाक्रम के दौरान कई घर जलकर राख हो गए। पीड़ित परिवार के लोगों का बताना है कि सभी अपने काम से जिस समय घर से बाहर थे, उसी दौरान यह अग्निकांड की घटना हुई। घर की महिलाएं राशन लेने बाहर गई हुई थी। इसी दौरान शॉर्ट सर्किट की वजह से यह भीषण अग्निकांड की घटना हुई। यह तस्वीर आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से अग्नि हादसा ने यहाँ तांडव मचाया। बीच बचाव करने के लिए ग्रामीण पहुंचे, तब तक पूरी तरीके से पीड़ित परिवारों के घर एवं उनकी संपत्तियां जलकर राख हो गई थी। पीड़ित परिवार के सदस्यों का बताना है कि स्थानीय करजा थाने को आग लगने की घटना की जानकारी दी गई। ग्रामीणों की शिकायत है कि फोन करने के बाद भी स्थानीय पुलिस के द्वारा इस मामले में तत्काल रिस्पांस नहीं लिया जा सका, जिसके कारण से भी लोगों में परेशानी देखी गई और नाराजगी का माहौल था। ग्रामीणों ने इस घटनाक्रम की जानकारी स्थानीय अंचल प्रशासन को भी दी है।
जो घर में आग लग गया है और जो हमारे पेटी में बक्से में जेवर उवर जो भी थे सब कपड़े बच्चे लड़के के ये सारा सब मेरा नुकसान हो गया है। सब आए हैं तो उसका सामान वामान जो भी था उसी में जल गया, जो भी था निकालने वाले निकल नहीं पाया, से भी कोई नहीं आया।
हम तऽ न रहलियै सर, हम तऽ चल गेल रहियै कोटामे गो आने अनाज।
हम्म।
आ वहाँ से अयली तऽ खा के आ तनिका चल गेलियै ओने ठंडामे।
जी।
ताले तऽ देखैले तऽ यहाँ धैले लोग हल्ला कैले है तऽ हम अयली है अभी। हमर तऽ बहुते के नुकसान हो गेल, तीन गो तऽ हमर ट्रंकन जर गेल।
हम्म।
आ इतना बक्सा पेटी कपड़ा लत्ता गहना गुड़िया जरल पैसा से तलामत।
मेरा घर जला, मेरा भाई का भी घर जला। लगभग उसमें कपड़े लत्ते गहना गुड़िया लेकर के दो सवा दो लाख का वो नुकसान है, पूंजी मेरा गया। भूसा का गाड़ी चलाते हैं, बीस हज़ार पूंजी था उसमें, वो भी जल गया। गाँव में ही थे, घूम रहे थे, अपना काम में गए थे। लगभग अचानक आ ही गए थे गाँव में, तो दौड़ के आए, यहाँ पे पानी पटाए और लोग भी आए, ग्रामीण लोग का सहयोग मिला, कंट्रोल किए।
जी।
वो घर में आग लगा लगा सब बुझाने उझाने। हम्म, तब तक ले मतलब इधर पकड़ लिया गाड़ी हैं। अब इसमें जो है पकड़ा तो फिर इधर बेढ़ी में पकड़ लिया हैं। और उसमें सामान था जो मतलब क्या बोलेंगे अब,
अच्छा कोई मदद हो जाए।
चौखट के मारी अलमारी तलवारी लकड़ी काठी का सामान था बहुत।
बहरहाल भीषण अग्निकांड की इस घटना के बाद पीड़ित परिवार के लोग बेघर हो गए हैं। इनके बीच रोटी कपड़ा मकान का संकट उत्पन्न हो गया है। उन्हें राहत का इंतजार है एवं सरकारी संभव सहायता उन्हें जल्द मिले, इस बात का भी इन्हें इंतजार है। A2Z News live के लिए दीपक कुमार तिवारी की रिपोर्ट।